अगर आप ट्रेडिंग में नए हैं और जब आपकी मर्जी आती है तब आप बाय और सेल करते हैं क्रिप्टो या किसी भी कमोडिटी को, और उस ट्रेड में उसके बाद आपको सिर्फ एक चीज होती है और वह घाटा। अगर ऐसा होता है आपके साथ तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि यहाँ पर मैंने आपके साथ एक बहुत ही अच्छी स्ट्रेटजी शेयर की है जिसको मैंने अपने ट्रेडिंग के स्टार्टिंग के दिनों में सीखा था। और बिगिनर्स के लिए ये स्ट्रेटजी बहुत अच्छी है क्योंकि बहुत ही सिंपल है और बहुत ज़्यादा प्रॉफिट दे सकती है अगर आपने इसको ढंग से यूज़ किया। और हाँ, आज का एजुकेशनल वीडियो स्पॉन्सर किया है Cryptolocally ने। Cryptolocally एक डिसेंट्रलाइज पी टू पी एक्सचेंज है जहां पर आप दस से ज़्यादा क्रिप्टो करेंसीज को बाय और सेल कर सकते हैं पी टू पी या फिर पेयर टू पेयर तरीके से। इवन दो ये एक नया एक्सचेंज है, लेकिन यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया है एलामाडा रिसर्च, और अगर आपको पता हो तो एफ टी एक्स एक्सचेंज भी अलामाडा रिसर्च का ही है। पर इस प्लेटफॉर्म की सबसे अच्छी बात जो लगती है मुझको वो ये कि आपको कोई भी ट्रांजेक्शन करने के लिए इस प्लेटफॉर्म में अपने bitcoin या एथेरियम को भेजना नहीं होता। तो फिर ये काम कैसे करता है ये भी देखेंगे आज के इस वीडियो में। और हाँ, इस वीडियो में एक Giveaway है आपके लिए, प्लीज उसमें पार्टिसिपेट करिएगा, वो थोड़ा एंड की तरफ है। तो अब स्टार्ट करते हैं वीडियो और जानते हैं ज्यादा एक मस्त ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी के बारे में। ऑलराइट, तो ये है हमारा ट्रेडिंग व्यू का प्लेटफॉर्म। अगर आपको ये प्लेटफॉर्म नहीं मालूम, क्योंकि आप में से बहुत सारे भाई लोग पूछते रहते हैं कि कौन सा प्लेटफॉर्म है, तो ये है ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यह BTC USDT का चार्ट। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, हमको यहाँ पर इंडिकेटर्स को लगाना है, और जो स्ट्रेटेजी मैं आपके संग शेयर करने वाला हूँ ये बेस्ड है तीन इंडिकेटर्स के ऊपर, मैकडी, आरएसआई और हमारे जो EMAs हैं, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, उसके ऊपर। तो इन तीनों की मदद से आप एक अच्छी एंट्री कैसे ले सकते हैं और कौन से टाइम फ्रेम में आप एंट्री लेंगे, ठीक है, तो सब डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपको करना क्या है कि जब आपका अकाउंट यहाँ बन जाएगा, आप जाएंगे यहाँ पर इंडिकेटर्स में, यहाँ पर टाइप करेंगे एक्सपोनेंशियल, एक्सपो भी टाइप करेंगे ई एक्स पी ओ तो आ जाएगा मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल। इस पर आप दो बार क्लिक करेंगे, वन टू। इसके बाद हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर टाइप करेंगे आरएसआई, और इसके बाद हम क्लिक करेंगे रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स में, और उसके बाद मैकडी, राइट, डन। बस इसको कर देंगे बंद। तो आपको ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा, बिल्कुल रॉ है, मैंने यहाँ पे कोई भी सेटिंग चेंज नहीं की। अब हम सेटिंग को चेंज करेंगे। सबसे पहले हम जाएंगे यहाँ पर, जहाँ पर टॉप लेफ्ट में यहाँ पे EMS लिखा हुआ है, इसका जो सेकंड आइकन है, जो इस सेटिंग का आइकन है, यहाँ जाएंगे। यहाँ पे जाके हम इनपुट को चेंज करेंगे और इसको रखेंगे hundred, one zero zero hundred. Style hundred में मेरा ज़्यादातर येलो रहता है, आप भी अपने जो भी आपके EMAs है, मूविंग एवरेज है, उनको आप कलर कोड करिएगा ताकि आपको समझ में आ जाएगा। इसके बाद हम जाएंगे सेकंड वाले में, यहाँ पे टाइप हम करेंगे टू हंड्रेड के बाद स्टाइल, अगेन आपकी मर्जी, आप कुछ भी कर सकते हैं, ओके डन। इसके बाद आरएसआई, नॉर्मली आरएसआई या फिर रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स के बारे में ये बोला जाता है, अगर ये सत्तर से ऊपर तो आपको शॉर्ट करना चाहिए, तीस से नीचे या तीस के आसपास आपको लॉन्ग करना चाहिए। और बहुत सारे नए ट्रेडर ऐसी गलती करते हैं क्योंकि ये बात हर जगह सही नहीं होती है। कभी भी आप कोई भी इंडिकेटर यूज़ करें तो उसको कभी भी सिर्फ अकेले यूज़ ना करें, उसके संग आपको और भी कुछ ना कुछ यूज़ करना चाहिए, दूसरी कंफर्मेशन चाहिए, वही हम कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आरएसआई को चेंज करूंगा। अगेन यहाँ पे क्लिक करेंगे सेकंड आइकॉन सेटिंग का, आरएसआई की लाइन व्हाइट रहेगी तो साफ दिखेगा थोड़ा। जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये, अपर बैंड को सेवेंटी के बदले मैं टाइप करता हूँ फिफ्टी, Middle band 50, lower band 30 के बदले 50, मतलब बैंडिंग में रखता ही नहीं हूँ। आप चाहें तो simple upper band lower band को हटा भी सकते हैं ताकि आपको मिडिल बैंड दिखे, लेकिन क्या थोड़ा साफ साफ दिखता है ऐसा, <laughs> ठीक है। तो 70 को मैंने कर दिया 50, 30 को भी मैंने कर दिया 50, डन, ओके। क्यों किया? क्योंकि जैसे जैसे आप टीएस सीखेंगे आप जानेंगे कि अगर आरएसआई के ऊपर 50 के ऊपर मार्केट है तो ये बायर्स की मार्केट होती है, आरएसआई 50 के नीचे जो है ज़्यादातर सेलर्स की मार्केट होती है। अगेन ज़्यादातर, हर केस में नहीं पर ज़्यादातर, ठीक है। पहली बात। दूसरी बात, जो हमारी स्ट्रेटेजी है उसमें हम इस 50 की लाइन का बहुत यूज करेंगे और उसी के हिसाब से एंट्री या एग्जिट लेंगे। उसके बाद हमारा मैकडी, मैकडी में अगेन सेकंड आइकन कुछ चेंजेस नहीं करने, जो जैसा है, जैसे कि इनपुट्स में दिखाता हूँ आपको, फास्ट लाइन 12, स्लो 26, मैकडी जो ब्लू वाली लाइन है मैकडी की है और ऑरेंज वाली लाइन सिग्नल लाइन है। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस स्ट्रेटेजी को मैं आपको बता रहा हूँ 2 आवर्स के टाइम फ्रेम में, तो जो भी आपका टाइम फ्रेम है आप करेंगे 2 आवर्स। अगर आपको 2 आवर्स नहीं दिख रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे ड्रॉप डाउन आएगा, वहाँ पे आप क्लिक कर देंगे 2 आवर्स को और सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अब देखते हैं स्ट्रेटजी कैसे काम करती है। सबसे पहले हम ये देखेंगे जो आरएसआई है या फिर रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, जो मार्केट का मोमेंटम बताता है, वो इस वक्त कहाँ पर है, क्या 50 से ऊपर है या 50 से नीचे है। ठीक हो गया, ये हमने नोट कर लिया, ठीक है, 50 से ऊपर है। दूसरा, जो ये क्रॉस बन रहा है मैकडी का, ये क्रॉस कैसा क्रॉस है, अब मैं आपको मैकडी का क्रॉस समझाता हूँ। तो जब जब सिग्नल लाइन जो कि ऑरेंज लाइन है, इसको मैकडी की लाइन नीचे से ऊपर काटेगी, फॉर एग्जाम्पल यहां पर अगर आप देखें, यहां पर तो ब्लू लाइन ने ऑरेंज लाइन को नीचे से ऊपर की तरफ काटा, तो बाय का सिग्नल जनरेट होता है। अगेन होता है, इसको भी अब हमें कंफर्मेशन के साथ देखना है। और जब जब ब्लू लाइन ऊपर से नीचे काटे मैकडी की लाइन को, तो फिर सेल का सिग्नल जनरेट होता है। अगर आप इस चीज को सिर्फ स्टैंड अलोन यूज करेंगे, मतलब सिर्फ मैकडी के बेसिस में ट्रेड लेंगे, तो आपको बहुत सारा घाटा होने के चांसेस हैं। इसलिए यह है बिग नो नो, आप कभी ऐसा नहीं करेंगे सिर्फ मैकडी के बेसिस में ट्रेड लेंगे। तो फिर ट्रेड कैसे लेंगे, ठीक हो गया। अभी के लिए आप समझ गए कि जब जब, तो ये आपको याद रखने वाली बात है। दूसरी, पहली थी आरएसआई का 50 के ऊपर है आरएसआई या फिर नीचे। दूसरा क्या हम देखेंगे कि अगर हमें बाइंग की अपॉर्चुनिटी देखनी है तो हम ये देखेंगे कि मैकडी की लाइन जो ब्लू लाइन है उसने ऑरेंज की लाइन को नीचे से ऊपर की तरफ काटा हो। अगर सेल करने की अपॉर्चुनिटी देखनी है तो हमें देखना है कि ब्लू लाइन ने ऊपर से नीचे की तरफ काटा हो। इसके बाद हम देखेंगे कि ईएमए का क्या यूज़ है, जो हमने यहाँ पर एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस लगा रखे हैं, इनका क्या यूज़ है। इसका यूज़ है कंफर्मेशन के लिए कि अगर दो घंटे में, दो घंटे के टाइम फ्रेम में प्राइस 200 ईएमए या 100 ईएमए के ऊपर बैठा हुआ है और हमको एक पॉजिटिव क्रॉस मिलता है मैकडी में, आरएसआई 50 से ऊपर है, तो हमारे लिए एक बाय सिग्नल जनरेट होगा। फॉर एग्जाम्पल ये एरिया जो हमारे बाकी इंडिकेटर को लेके आता हूँ दोनों को, तो यहाँ देखते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर मैकडी का क्रॉस बना। अगर आप देखें ब्लू लाइन ने सिग्नल लाइन को नीचे से ऊपर की तरफ काटा ठीक उसी टाइम पर या उसके आसपास जब हमारा प्राइस 100 ईएमए के ऊपर आके सपोर्ट पा गया। और बाइंग कहाँ पे करनी है अगर आप देखो तो ये जो एरिया है जहाँ पे आरएसआई नीचे है, यहाँ पे थोड़ा अच्छा एरिया नहीं है बाइंग करने का। हम बाइंग करेंगे यहाँ पर जब 50 के ऊपर आरएसआई की लाइन आ जाएगी, तो मोस्ट लाइकली आप बाय करेंगे इसको इस कैंडल पे। इस कैंडल पे आप बाय करेंगे जो कि प्राइस था 44,849 के आसपास। उसके बाद प्राइस की रैली हुई 47,800 35 या थोड़ा उससे ऊपर भी। तो ये तीन पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं। पहला, प्राइस जो है वो 100 EMA या 200 EMA के सपोर्ट में हो। दूसरा, RSI 50 से ऊपर हो। और तीसरा, मैकडी में बुलिश क्रॉस बनाना चाहिए, मतलब ये जो ब्लू आई लाइन है या मैकडी की लाइन है, ये ऑरेंज लाइन को नीचे से ऊपर की तरफ काट रही हो। हाँ, याद रखना, स्ट्रेटजी कोई भी हो, स्टॉप लॉस बहुत इंपॉर्टेंट है। और अब बात करते हैं इस एजुकेशनल वीडियो के स्पॉन्सर Cryptolocally और एक मस्त Giveaway के बारे में। तो यह है Cryptolocally का इंटरफेस। साइन अप करना बहुत सिंपल है। साइन अप में आप क्लिक करेंगे, अपना ईमेल एड्रेस, यूजर नेम और पासवर्ड आप एंटर करके साइन अप कर देंगे। साइन अप में क्लिक करने के बाद आपको अपने फोन नंबर को वेरीफाई करना होगा और उसके बाद आप ये प्लेटफॉर्म यूज कर सकते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि Cryptolocally एक fully decentralised P2P crypto exchange है। तो सबसे पहले देखते हैं कि इस P2P platform के इन्वेस्टर कौन है, क्योंकि अच्छे इन्वेस्टर किसी प्रोजेक्ट या प्लेटफॉर्म की सक्सेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं दो तीन बड़े नाम लूंगा जो कि हैं थ्री कॉमास, एलामेडा रिसर्च और जेनेसिस ब्लॉक, और एक और है वन ब्लॉक। जो एलामेडा रिसर्च है इनका FTX है, राइट। तो ये इनके इन्वेस्टर्स हैं और जिनके पार्टनर्स हैं Binance, Maker, Tron, Serum. Again partners अच्छी बात है, लेकिन पैसा किसने लगाया है? पैसा तो यहाँ पर अगर देखा जाए पैसा एलामेडा रिसर्च का, थ्री कॉमास, वन ब्लॉक, जेनेसिस, इसके अलावा बाकी दो तीन और हैं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट वाले हैं। तो अब देखते हैं कि प्लेटफॉर्म में है क्या। सबसे पहले अगर हम जाएं बाय एंड सेल में यहाँ पर, तो ये है इनका बाय और सेल का इंटरफेस। अब देखते हैं कि इनके पास कौन कौन से क्रिप्टो करेंसी पेयर है, क्योंकि नॉर्मली bitcoin इथेरियम ज्यादातर P2P platform में रहता है। तो यह है bitcoin, इसके अलावा EOS, wax, टीलॉस, BNB, TRX, USDT, BTC, BUSD, Give जो इनका खुद का टोकन है, इसके ऊपर आएंगे बाद में, Ethereum, Uni, BTC, UFT, Sol, Solana, TLM, Doge, SRM, Serum. इसके बाद यहाँ से आप अपना करेंसी पेयर चूज कर सकते हैं, तो INR या फिर CAD या फिर USD। इसके बाद लोकेशन, मतलब कौन कौन सी कंट्रीज में है, तो ये 180 कंट्रीज में है। और फिर पेमेंट मेथड, जो भी आपका पेमेंट मेथड है आप उसमें चूज कर सकते हैं। अराउंड 50 या 50 के ऊपर उनके पास पेमेंट मेथड है, वहां सब आएंगे अभी हम। तो सबसे अच्छी बात अभी तक जो है इस पूरे प्लेटफॉर्म की वो ये है कि यहाँ पर मुझे अपने वॉलेट को, अपने Cryptolocally वॉलेट को फंड नहीं करना, क्योंकि जो भी ट्रांजैक्शन होगा, जो भी P2 में बाय या सेल करूंगा वो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू होगा। तो जब भी अगर मुझे कोई चीज बाय करनी है या सेल करनी है, तो मान लीजिए अगर मुझे सेल करनी है तो ये मुझसे बोलेगा कि अपने bitcoin को एस्क्रो में भेजो। उससे पहले मुझे इस प्लेटफॉर्म में अपने bitcoin इथेरियम को स्टोर करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो सबसे अच्छी बात यह होगी। उसके बाद जो उनकी क्रिप्टो करेंसी के पेयर हैं वो बहुत अच्छे खासे हैं, bitcoin इथेरियम में लिमिटेड नहीं है। तो एनीवे ये तो हो गई कि कितने पेयर हैं, buy sell, currency, location, payment. तो अब देखते हैं कि जो उनका एस्क्रो का सिस्टम है वो कैसे काम करता है। और हाँ, मैं यहाँ पे कुछ भी बाय और सेल नहीं करूंगा। अगर आपको ये देखना है कि इसे बाय और सेल कैसे करते हैं पूरा एंड टू एंड, तो आप कमेंट करके बता सकते हैं मुझको। तो मान लीजिए मुझे bitcoin को सेल करना है, ठीक है, तो यहाँ पे मैं सेल में हूँ। अगर आप बाय में होंगे तो आप सेल में आ जाएंगे ऐसे bitcoin, ठीक है। और किस करेंसी में मुझे सेल करना है, मतलब मुझको क्या चाहिए उसके बदले, तो CAD, कंट्री कौन सी, कनाडा, या फिर सिंपल आईएनआर, और कंट्री कौन सी, India. और मुझे पेमेंट कैसे चाहिए इसकी, कैश, लोकल कैश। वैसे लोकल कैश इन पर्सन मैं अवॉइड करता हूँ। अगर आप क्रिप्टो में कभी डील करते हैं तो प्लीज लोकल कैश को अवॉइड करेगा। मान लीजिए यूपीआई के थ्रू। ओके ऑलराइट, तो सर्च करते हैं। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो हमको सिर्फ एक बार मिले। नॉर्मली P2P प्लेटफॉर्म में आपको एक से ज़्यादा दो, तीन, दस, बीस, उससे भी ज़्यादा बायर्स और सेलर मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पर सिर्फ एक बायर हमको मिला है। मेरे हिसाब से ये एक ड्रॉबैक है इस प्लेटफॉर्म का कि यहाँ पे बायर्स या सेलर्स ज़्यादा नहीं है, मतलब कहने का है कि यूजर्स अभी ज़्यादा नहीं है। अब देखा जाए तो सिंस ये प्लेटफॉर्म नया है, ये इसका एक रीज़न हो सकता है, लेकिन जो इनका ओवरऑल कॉन्सेप्ट है एस्क्रो का वो बहुत बढ़िया है। तो चलो मान लो हमको उनको सेल करना है तो सेल में क्लिक करते हैं। अब मैं कितने ज़्यादा सेल करना चाहता हूँ, मैंने बोला हज़ार आई एन आर का मैं सेल करना चाहता हूँ, ठीक है। ये बोले कि इतना मुझे bitcoin देना पड़ेगा। अब अगर आपके पास कूपन है इस ट्रेड के लिए तो आप उसको 50% डिस्काउंट, जो आपकी ट्रेडिंग फीस है उसमें आप डिस्काउंट के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगेन उसके बाद बाद में आएंगे क्योंकि वो यहाँ पर वोटिंग और गिफ्ट टोकन के ऊपर वो बात जाती है। Add a message for the buyer, कुछ टेस्ट नहीं है, मैं लिखता हूँ टेस्ट, वैसे कोई मैसेज नहीं है, मैं सही में नहीं बेच रहा। और उसके बाद I accept the buyer term and condition, जो भी, ठीक है। ओपन ट्रेड, अगर मैं यहाँ पे ओपन ट्रेड में क्लिक करूंगा तो ट्रेड ओपन करेगा, लेकिन उससे पहले जानने वाली बात यह है कि जो इस ट्रेड की लिमिट है, यहाँ पे आपको लिमिट दिखेगी, मतलब अट्ठाईस सौ बयानवे रुपए से लेके पच्चीस हजार रुपए के बीच में ट्रेड होना चाहिए, लेकिन हमारा हजार का है। तो अगर मैं ओपन ट्रेड करूं तो आपको एरर मैसेज आ जाएगा। मान लीजिए कभी आप ऐसा ट्रेड करते हैं तो आप एरर मैसेज देखेंगे। Let's see, click on open trade, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं trade amount can not be lower than the trade limit. तो इसका सिंपल सा फंडा क्या है, यहाँ पे आके हम बोलेंगे हम तीन हजार का ट्रेड खोल रहे हैं, ठीक हो गया। अब हम करेंगे ओपन ट्रेड। अब अगर देखा जाए तो ट्रेड ओपन हो चुका है, लेकिन मेरे पास bitcoin नहीं पड़े हुए हैं। तो आगे अब बात कैसे बनती है, please fund the escrow now, place the asset into escrow contract, the deposit will be automatically detected. और यहाँ पे आपको दिखा रहा है कि आपको ट्रेड पूरा करने के लिए 24 घंटे अभी आपके पास है। तो उसके बाद आप यहाँ पर अपने जो भी आपका बायर है उसके संग आप चैट करना शुरू करेंगे। ये आपको पैसे पे कर सकते हैं बैंक ट्रांसफर से, आईएमपीएस से, यूपीआई पेमेंट और गूगल पे से, ठीक है। तो हम चैट स्टार्ट करते हैं उनके संग, और चैट में डिस्कस करने के बाद कि कहाँ पे मुझे पैसा एक्सेप्ट करना है, मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा यस we agreed. उसके बाद यहाँ पर आपको ये एड्रेस दिखाएगा कि आपको bitcoin कहाँ भेजने हैं। तो ये वो एड्रेस है, मैं सेलर हूँ और ये वो एड्रेस है जो कि हमारा एस्क्रो का डिपॉजिट एड्रेस है। मैं यहाँ पे bitcoin भेजूंगा और जब यहाँ bitcoin पहुंच जाएंगे तो जो बायर है उनको एक इन्फॉर्मेशन चली आएगी कि हाँ सेलर ने एस्क्रो को फंड कर दिया है, अब आप सेलर को पैसे दे सकते हैं। तो यहाँ तक, इस स्टेप तक मुझे इस प्लेटफॉर्म में कोई भी पैसा ट्रांसफर नहीं करना। तो कहने का मतलब यह है कि ये एक तरीके से बहुत ही safe decentralise non custodial transaction है, जहां पर हम एक्सचेंज के पास या इस प्लेटफॉर्म के पास कोई भी फंड अपना नहीं रख रहे हैं और तभी इस प्लेटफॉर्म को यूज कर रहे हैं जब हमें कोई ट्रांजैक्शन करना है। तो मेरे हिसाब से ये जो आइडिया है इसमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, बशर्ते कि यहाँ पर जो लोग हैं, यूज़र हैं, इसको यूज़ करें। एक और बात, मान लीजिए जितने भी ऑफर यहाँ पर हैं, चाहे बाय के या सेल के, आपको अगर वो पसंद नहीं है तो आप अपना खुद का ऑफर क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर न्यू ऑफर में क्लिक करेंगे और यहाँ पे आने के बाद आप अगर bitcoin को बाय करना चाहते हैं तो यहाँ पर बाय में क्लिक करेंगे। अगर अपना bitcoin सेल करना चाहते हैं तो सेल में क्लिक करेंगे। उसके बाद आप अपने हिसाब से सारे के सारे ऑप्शन को कॉन्फ़िगर कर लेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको अपना bitcoin बेचना है, आप चाहते हैं कि bitcoin के बदले आपको आईएनआर मिले तो आप टाइप करेंगे आईएनआर। उसके बाद किस कंट्री में, India में, और आप कैसे पेमेंट रिसीव करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल यूपीआई। सिंस आप बेच रहे हैं तो आपके पास ऑप्शन है कि जो रेफरेंस मार्केट है वो कहाँ की हो, कॉइनगेको की हो, बाइनेंस की हो। फॉर एग्जांपल मान लीजिए बाइनेंस। और फिर आपका मार्जिन कितना है। अगर आप बेच रहे हैं फॉर एग्जाम्पल तो आप चाहते हैं कि जितना भी मार्केट है उससे आपको तीन परसेंट ज़्यादा मिले या दो परसेंट ज़्यादा मिले। एग्जाम्पल है, आप अपने हिसाब से अपना मार्जिन सेट कर सकते हैं। मिनिमम ट्रेड साइज कितना होना चाहिए, कम से कम कितना bitcoin खरीदना चाहिए बंदे को, तो आपने कहा मिनिमम पॉइंट वन और मैक्सिमम BTC कितने, दस। मतलब आप मिनिमम पॉइंट वन bitcoin बेचेंगे और मैक्सिमम आप दस bitcoin बेचेंगे। उसके बाद पब्लिश। अगर कुछ आपके एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट्स हैं या कुछ भी टर्म्स हैं आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो जब आप अपने इस पूरे ऑफर से सेटिस्फाई हो जाएंगे आप करेंगे पब्लिश और इसको पब्लिश कर देंगे। अब हम बात करते हैं गिफ्ट टोकन की, जो कि इनका खुद का गवर्नेंस टोकन है। अगर आप देखें यहाँ पर वोट में जाएं अगर आप, तो इनका जो गिफ्ट टोकन है ये इनका गवर्नेंस टोकन है जिसको आप यूज कर सकते हैं इस पोर्टल में वोटिंग करने के लिए। अगर आप देखें यहाँ पे लिखा है decide how the platform will evolve, voice your ideas, vote and change cryptolocally how you see fit. For example अगर देखें तो सारे के सारे पास लिस्टिंग है, मतलब कि लोगों ने आइडियाज दे और वो पास हो गए। फॉर एग्जांपल जैसे किसी ने बोला लिस्टिंग यूएसडीटी यूएसडीसी ऑन, तो अगर हम क्लिक करें इसमें तो हमको दिखेगा कि ये प्रपोजल था लिस्ट करो यूएसडीटी और यूएसडीसी को ऑन सोलाना की ब्लॉकचेन में। तो बहुत अच्छा है कि यहाँ पे कम्युनिटी की वॉइस को सुना जाता है और उसके बाद वोटिंग होती है और उसके बाद फिर कोई भी प्रपोजल को पास किया जाता है, पास या फेल जो भी है। अब गिफ्ट टोकन कमाना कैसे है, अगर आपने साइन अप किया तो आपको गिफ्ट टोकन मिलेगा, रेफर किया किसी को तो गिफ्ट टोकन मिलेगा, ट्रेड अगर आप करते हैं यहाँ पर तो आपको गिफ्ट टोकन मिल सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम मीडियम पोस्ट देखें तो ये बोलते हैं earn gift through our referral system, get paid to trade by trading on a platform, after each completed trade each user will get will be awarded in gift token. उसके अलावा याद है मैंने आपसे कहा था कि एक कूपन वाला है फिफ्टी परसेंट ऑफ ट्रेडिंग फीस, मतलब अगर आपके पास आठ सौ गिफ्ट टोकन है तो जो आपकी ट्रेडिंग फीस में पैसा लगेगा उसका फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा फॉर वन ट्रेड। और अब क्विकली बात करते हैं Giveaway की। Giveaway में पार्टिसिपेट करना बहुत ही सिंपल है। आपको इतना करना है कि यहाँ जाना है टॉप राइट हैंड साइड में, यहाँ पर जाने के बाद प्रोफाइल में, और प्रोफाइल में जाने के बाद आपको अपना ये यूजर नेम, जैसे मेरा डार्क नाइट है, इसको कमेंट कर देना है अपने T R C twenty U S D T address के साथ। और यहाँ पे पांच विनर्स को मिल जाएंगे ट्वेंटी ट्वेंटी डॉलर्स के U S D T। Make sure करना कि आप अपना टी आर सी ट्वेंटी का यूएसडीटी एड्रेस दे रहे हैं और अपने Cryptolocally का यूजर नेम। और हाँ, मैंने इस प्लेटफॉर्म को ज्वाइन किया था जून 2021 में। तो वैसे इतना था आज के वीडियो में। होपफुली आपने इस वीडियो से कुछ ना कुछ जरूर सीखा होगा। इसके साथ साथ Cryptolocally प्लेटफॉर्म के बारे में जाना होगा, उनके गेम में पार्टिसिपेट किया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप उसे लाइक कर सकते हैं, अपने से शेयर कर सकते हैं। और हाँ, अगर आज आपका पहला दिन चैनल में तो आप Crypto Point Hindi को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए take care and be safe.